दोस्तों STUDY91 के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष समीक्षा अधिकारी की परीक्षा को ध्यान में रखते हुए अगले लेक्चर को लेकर हाजिर हूं। दोस्तों आज हमारा छठा लेक्चर है, ठीक है। इसके पहले पांच लेक्चर आपको दिया जा चुका है। जिन बच्चों ने नहीं पढ़ा है एक बार जाके पीछे वीडियोस देख लेंगे, या ये नई प्लेलिस्ट जो मैंने बना रखी है इसमें समीक्षा अधिकारी के लिए जो भी स्पेशल क्लास मैं बनाऊंगा वो सारी क्लास मैं आपको एक जगह दूंगा, ठीक है। तो यहाँ से भी आप देख सकते हैं। दोस्तों हम अपनी क्लास में ना सारे सब्जेक्ट के सवालों को हल कर रहे हैं। होता क्या है कि अगर हम इतिहास, भूगोल, संविधान पढ़ते रह जाएंगे तो ऐसे प्रश्न जो आप नहीं पढ़ते, जैसे आप इकोनॉमिक्स नहीं पढ़ते जल्दी, आप साइंस टेक के सवाल नहीं पढ़ते हैं, आप इन्वायरमेंट के सवाल नहीं पढ़ते हैं, आप एग्रीकल्चर के सवाल नहीं पढ़ते हैं, तो कहीं ना कहीं परीक्षा में चूक होगी और आप अपना एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो बेहतर ये रहेगा कि शुरुआत से हमारी पकड़ हर एक सब्जेक्ट पर बना रहे और सब्जेक्ट के साथ साथ दोस्तों प्री परीक्षा के साथ साथ हम मेंस को भी कवर करा रहे हैं, ठीक है। तो मेंस परीक्षा में जो पूछे गए सवाल हम उनको भी डिस्कस करेंगे। तो आज की क्लास में मेंस परीक्षा और प्री परीक्षा साथ ही साथ 2021 और 2017 के सवालों को डिस्कस किया जाएगा, ठीक है। तो STUDY91 के सीरीज से अगर जुड़े रहेंगे, नितिन सर से जुड़े रहेंगे, तो कैसे प्रश्न से प्रश्न बनता है ये आप जान पाएंगे। और एक बात बताना चाहूंगा दोस्तों, हमारे प्लेटफॉर्म की तरफ से दो किताबें लॉन्च की गई समीक्षा अधिकारी की। अगर आपके पास ये किताबें नहीं हैं तो कहीं ना कहीं आपसे चूक हो रही है, आप जल्दी से ऑर्डर कर लो, मैं यही कहना चाहूंगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ध्यान रखेंगे STUDY91 के प्लेटफॉर्म से अलग अलग विषय के लिए कोर्स भी लॉन्च किए गए हैं, ठीक है। बाद में कोर्सेज की बात करते हैं, पहले आप पसंद करिए कि सर के पढ़ाने का स्टाइल क्या है, ठीक है। आइए देखते हैं। देखिए पहला सवाल मैंने प्राचीन इतिहास से रखा है और सवाल है दोस्तों प्री परीक्षा 2021 में पूछा गया सवाल है, ठीक है। आप ध्यान देंगे ना तो आपको लगेगा कि आपने बीसों बार एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ा, लेकिन इस तरह के सवाल जल्दी देखने को नहीं मिलते और आयोग में वैसे ही सवाल बनते हैं, ठीक है। तो अगर आपका पैटर्न सही नहीं होगा, आप इस तरह से नहीं पढ़ पाएंगे, तो याद रखिए कभी भी आपका सिलेक्शन नहीं होगा। घिसे पिटे तरीकों को छोड़ दीजिए, नए तरीकों को फॉलो करिए। आइए देखते हैं। पहला सवाल लिख रहा है कि निम्नलिखित में से किस राजा को जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुना गया था। सर हमने तो सुना था कि चुनाव बहुत बाद में शुरू हुआ है, ठीक है। हम लोगों ने क्या सुना, अगर प्रत्यक्ष द्वारा जनता के चुनाव की बात हो रही है तो चुनाव तो बहुत दिनों बाद किया गया, ठीक है। वो भी एंशिएंट पीरियड में राजा का शासन तो वंशानुगत होता था, एक एक व्यक्ति राजा है, फिर उसका पुत्र राजा होगा, फिर उसका पुत्र राजा होगा। सर वहां तो वंशानुगत होता था, तभी तो बाबर का लड़का हुमायूं गद्दी पर बैठा, हुमायूं का लड़का अकबर गद्दी पर बैठा, अकबर का लड़का जो है जहांगीर गद्दी पर बैठा, जहांगीर का शाहजहां बैठा, शाहजहां का औरंगजेब बैठा। सर ये प्रक्रिया चलती रही। यहाँ आप कह रहे हैं प्रत्यक्ष रूप से जनता के द्वारा चुनाव, वो भी राजा का चुनाव। सर भरोसा नहीं होता, लेकिन क्योंकि आपके परीक्षा में पूछा गया सवाल है इसलिए भरोसा करना पड़ेगा। ऑप्शन क्या दे रहा दोस्तों, हर्षवर्धन। तो ज्यादातर बच्चों को ये लगा कि हर्षवर्धन हो सकता है, क्यों? वर्धन काल बड़ा शांतिप्रिय काल था और उस समय कई ऐसे कार्य किए गए हर्षवर्धन के द्वारा जो बड़ा नामचीन रहा, जैसे कुंभ मेले की शुरुआत किया गया, ठीक है, एक धर्म सम्मेलन बुलाया जाता था प्रयाग में, ठीक है। वो सारा काम तो हो सकता है बच्चों के दिमाग में आया, लेकिन मैं बताना चाहूंगा दोस्तों हर्षवर्धन इस सवाल का सही उत्तर नहीं है। दूसरा है जवाब दोस्तों यशोवर्मन, तो यशोवर्मन भी जवाब नहीं है। याद रखिएगा पाल वंश की स्थापना गोपाल ने किया था और पल्लव वंश के प्रसिद्ध शासक थे नंदीवर्मन पल्लवमल्ल, ये दो लोगों को दोस्तों जनता के द्वारा चुना गया था। तो यहाँ पर जो आपका सही उत्तर होने वाला है ये होने वाला दोस्तों दो और चार। क्या होने वाला दोस्तों? दो और चार, ये बिल्कुल सही जवाब होने वाला, ठीक है। इस तरह से आप चीजों को ध्यान रखेंगे और अच्छे से समझते चलेंगे, कहीं कोई डाउट नहीं है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ नए सवालों को देखते हैं। ये तो मान लीजिए आयोग वाला सवाल हो गया, ठीक है, ये आयोग का सवाल हो गया। अब हमें ये देखना दोस्तों कि और क्या-क्या सवाल यहां हमें जानना चाहिए था। जैसे लिख रहा है कि राज्यवर्धन के बाद थानेश्वर की गद्दी पर कौन बैठा, ठीक है। तो राज्यवर्धन याद रखेंगे, राज्यवर्धन बड़े भाई थे। किसके बड़े भाई थे दोस्तों? राज्यवर्धन बड़े भाई थे किसके दोस्तों? हर्षवर्धन के। किसके बड़े भाई थे? हर्षवर्धन के बड़े भाई थे। इसलिए राज्यवर्धन के बाद गद्दी पर अब कौन बैठेगा? तो याद रखेंगे हर्षवर्धन गद्दी पर बैठे, ठीक है। कौन गद्दी पर बैठा दोस्तों? हर्षवर्धन गद्दी पर बैठे हैं। हर्षवर्धन, अच्छा हर्षवर्धन गद्दी, ठीक है। हर्षवर्धन के दरबारी कवि कौन थे दोस्तों? ये बड़ा परीक्षा में पूछा जाता है, तो याद रखेगा बाण भट्ट थे। कौन थे दोस्तों? इनके दरबारी कवि का नाम क्या था? बाण भट्ट नाम था। एक और सवाल आता दोस्तों कि हर्षचरित और कादंबरी की रचना किसने किया, ठीक है। तो हर्षचरित कादंबरी की रचना किसने किया है? याद रखेंगे बाण भट्ट ने किया है। बाण भट्ट कौन दोस्तों? ये इनके दरबारी कवि का नाम है। इसी तरह से सवाल आता है कि पाल वंश का संस्थापक कौन था? तो याद रखेंगे पाल वंश के संस्थापक थे गोपाल। कौन थे दोस्तों? यहाँ पे जो ऑप्शन दे रहा है गोपाल, वो प्रत्यक्ष रूप से जनता के द्वारा चुनाव किया गया था। अगला, पाल वंश का सबसे शक्तिशाली शासक किसे कहा जाता है? तो याद रखेंगे सबसे शक्तिशाली शासक जैसे यहाँ गोपाल थे ना, तो इसी के बाद दोस्तों नंबर आता है धर्मपाल का। उनको दोस्तों क्या कहा जाता है? धर्मपाल को सबसे शक्तिशाली शासक कहा जाता है। तो इस पॉइंट को भी याद रखेंगे, ठीक है। एक चीज और कहना चाहूंगा दोस्तों, ये जो नंदीवर्मन नाम दे रहा है, याद रखेगा नंदीवर्मन द्वितीय इनका नाम था। क्या नाम था दोस्तों? नंदीवर्मन द्वितीय। और इन्होंने दोस्तों वैकुंठ पेरुमल के मंदिर का निर्माण कराया। किसका निर्माण? वैकुंठ पेरुमल, पेरुमल मंदिर, ठीक है। वैकुंठ पेरुमल मंदिर का निर्माण किसने कराया है? तो याद रखेंगे ये करवाया है पल्लमल ने, ठीक है, जिनका नाम है नंदीवर्मन द्वितीय। क्या नाम है? नंदीवर्मन द्वितीय। इस तरह से आपको सवालों को याद रखना पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगले सवाल पर आते हैं, ठीक है। अगला सवाल क्या लिख रहा है, बहुत ध्यान से पढ़िए और समझिए, ठीक है। ये देखिए मेंस परीक्षा 2021 में पूछा गया सवाल है, ठीक है, मेंस में पूछा गया सवाल है। लिख रहा है कि निम्नलिखित, ये मध्यकालीन इतिहास का सवाल है, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए तथा उनको काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। आपको ईयर बताना कि कौन सी घटना कब घटित हुई। अब बच्चे जो सबसे ज्यादा परेशान रहते हैं ना वो ईयर को लेकर रहते हैं, इसलिए उन्हें जल्दी याद नहीं रहता। चलिए मैं कोशिश करता हूं याद कराने की। आपके सामने पहला ऑप्शन दिया दोस्तों, आमेर की राजकुमारी से अकबर का विवाह। और आमेर की राजकुमारी कौन थी दोस्तों? तो याद रखेगा भारमल की पुत्री कौन थी दोस्तों? भारमल, भारमल की, भारमल की पुत्री क्या नाम था दोस्तों? जोधा, ठीक है, जोधा, ठीक है। इनसे दोस्तों अकबर का विवाह हुआ। लिखा रहा तुकारोई का युद्ध, मालवा पर मुगल आक्रमण और उड़ीसा पर कर्रानी की विजय। अब आपको सेट करना है। सेट करने के लिए मैंने यहां पर क्या दे दिया दोस्तों, आपके सामने रख दिया है। सबसे पहली जो घटना घटी थी वो मालवा पर मुगल आक्रमण हुआ था। मालवा की कहानी आपको पता होगा दोस्तों, यहीं पर आप पढ़ते हैं बा, बाज बहादुर के बारे में। किसके बारे में पढ़ते हैं? बाज बहादुर के बारे में। बाज बहादुर, ठीक है, बाज बहादुर व एंड रूपमती की लव स्टोरी सुना होगा आपने, ठीक है, रूपमती। अगर आपने नहीं सुना है तो जाके देखिए, बड़ी शानदार सी कहानी है। आप कभी यूट्यूब पे डाल के देखिए ना, ये नाम लिख करके और आगे STUDY91 Nitin Sir लिखेगा, आपको वीडियोस मिल जाएगा। आपको जो कुछ पढ़ना है, आपको पल्लव राजाओं के बारे में पढ़ना है तो लिखिए पल्लव STUDY91, आपको अकबर के बारे में पढ़ना आप लिखिए पल्लव, अरे अकबर STUDY91 Nitin Sir, ठीक है, आपको मिल जाएगा, हर एक वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है। तो याद रखेंगे इनकी कहानी संबंधित है। इसी दौरान दोस्तों मुगल आक्रमण हुआ था मालवा पर, क्योंकि अकबर क्या चाहता था, रूपमती से विवाह करना चाहता था, ठीक है, ये पूरी कहानी रही है। कब की घटना दोस्तों, तो याद रखेंगे 1561 ईस्वी की घटना है, ठीक है। कब की घटना है, 1561 ईस्वी की। करा आमेर की राजकुमारी जोधा से अकबर का विवाह कब हुआ था दोस्तों, तो उसी के एक साल बाद दोस्तों अकबर का विवाह होता है जोधाबाई से पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में। अगला सवाल दोस्तों, उड़ीसा पर कर रानी की विजय, ठीक है, कर रानी की विजय दोस्तों कब हुआ था, याद रखेंगे ये घटना है पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ की, ठीक है, याद रखेगा सिक्सटी सेवन सिक्सटी एट की घटना है, इसे भी याद रखेंगे। अगला है तुकारोई का युद्ध कब हुआ था, याद रखेंगे अकबर और बंगाल की सेना के बीच दोस्तों युद्ध हुआ था, यह युद्ध हुआ था दोस्तों पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में। इसी के ठीक अगले साल दोस्तों अगर आपको याद हो, ठीक है, तो याद रखेगा हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया। कौन सा दोस्तों, हल्दी घाटी का युद्ध, ठीक है, हल्दी घाटी का युद्ध ये अकबर और महाराणा प्रताप जी के बीच में लड़ा गया था। कब लड़ा गया था दोस्तों, पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। कब लड़ा गया था, पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। तो मैंने यहां पर दोस्तों ईयर सेट कर दिया। तो पहला वाला क्या हो जाएगा दोस्तों, पहले नंबर पर हो जाएगा मालवा का मुगल आक्रमण, मालवा पर मुगल आक्रमण, दूसरे पे विवाह हो जाएगा, तीसरे पे कर्रानी विजय हो जाएगा और चौथे पे तुकारोई हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आंसर आएगा तीन एक चार दो, तीन एक चार दो आप ढूंढ लीजिए, आपको उत्तर मिल जाएगा तीन एक चार दो, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आई बात समझ में, कहीं कोई डाउट नहीं ना? ऐसे जाके इतने डीप से जाके सवाल पूछता है। अगला सवाल दोस्तों मैंने मॉडर्न हिस्ट्री से ले रखा है, ठीक है, आधुनिक भारत के इतिहास से, और ये सवाल दोस्तों आपके मेंस परीक्षा 2021 में पूछा गया सवाल है। लिख रहा है कि निम्नलिखित में से कौन स्वाधीनता पूर्व भारत का राष्ट्रवादी कवि नहीं है, ठीक है, स्वाधीनता से पहले का राष्ट्र राष्ट्रवादी कवि नहीं है जो, उसके बारे में बताना है। तो रंगलाल का नाम दे रहा है, नवीन चंद सेन, हेमचंद बनर्जी और शिव कुमार बटालवी, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे नहीं जानते आपको, अच्छा आज को ऐसा नहीं पेपर लग रहा है कि तीन के तीनों सवाल सर अपने आप में एंटिक सवाल थे, बहुत सारे बच्चे नहीं हल कर पाए होंगे, और जो नहीं हल कर पाते ना वो वीडियो बंद करके चले जाते हैं। देखिए पीछा छुड़ाने से काम नहीं चलेगा, आप पीछा मत छुड़ाइए, आपको समझा रहा हूं। अभी भी समय है, जितने दिन तक मैं सीरीज लेने वाला हूं कम से कम उतने दिन तक पढ़ लो, क्योंकि ये सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है। इसीलिए मैं इधर उधर की बातें नहीं कर रहा हूं। अगर मैं एग्जाम का नाम नहीं लिखता और यही सवाल पढ़ाता ना तो आप पक्का नहीं पढ़ते, आप कहते हैं बेफालतू का पढ़ा रहे हैं, इनके पास कोई ज्ञान नहीं है। मैं जानबूझकर प्रीवियस ईयर पेपर डिस्कस कर रहा हूं ताकि आपकी नींद खुल जाए। अगर आपकी आंखें बंद हैं, आप नहीं समझ पा रहे हैं कि समीक्षा अधिकारी का लेवल क्या है, तो पहले आप लेवल को जानिए, तब आप पढ़ना आरंभ करिए, क्योंकि पढ़ना तो कभी भी आरंभ कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों कौन सा राष्ट्रवादी कवि नहीं है। याद रखेंगे शिव कुमार बटालवी दोस्तों ये राष्ट्रवादी कवि नहीं है, यह दोस्तों पंजाबी कवि हैं, ठीक है, पंजाबी कवि हैं। इन्हें जो है दोस्तों साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था, ठीक है, साहित्य साहित्य अकादमी अकादमी पुरस्कार भी मिल चुका है, ये भी याद रखेंगे। और सबसे कम उम्र के थे जब इन्हें पुरस्कार मिला था, ठीक है, सबसे कम उम्र के थे जब इन्हें यह पुरस्कार मिला था, ठीक है। चलिए यहाँ जो पूछ रहा दोस्तों स्वाधीनता पूर्व राष्ट्रवादी कवि के नाम अगर पूछता दोस्तों तो क्या बताएंगे, तो उसमें दोस्तों जो बाकी का नाम लिखा है तीनों उन लोगों का नाम याद रखेगा, जैसे रंगलाल हो गए, जैसे नवीन चंद्र नवीन चंद्र सेन हो गए, जैसे हेमचंद्र बनर्जी हो गए, हेमचंद्र हेमचंद्र बनर्जी हो गए, ये लोग दोस्तों स्वाधीनता पूर्व कवि हैं। इसी तरह से सवाल ये भी पूछ सकता है कि भाई चलो मॉडर्न हिस्ट्री के कवि तो पूछ लिया, मान लो कभी एंशिएंट का पूछ दिया, कभी मिडावल का पूछ दिया, तब जब कभी एंशिएंट का पूछे तो आप पुराने कवियों का नाम याद रखिए। जैसे आपने नाम सुना होगा अश्वघोष का, सुना है कि नहीं, अश्वघोष का। जैसे आपने नाम सुना होगा दोस्तों जयदेव का, ठीक है, जयदेव जी का सुना है कि नहीं, ठीक है, जयदेव का नाम सुना होगा। जैसे आपने कालिदास का नाम सुना होगा, ये चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के राज दरबार में रहा करते थे, ठीक है, तो ये लोग का नाम याद रखेगा। उसी तरह से जब कभी मध्यकालीन का नाम पूछे तो याद रखेंगे मलिक मोहम्मद जायसी, हाँ मलिक मोहम्मद मोहम्मद जायसी का नाम याद रखेगा। जैसे कबीरदास वगैरह का नाम याद रख सकते हैं, किसका नाम, कबीरदास, ये भी तो मध्यकाल के थे, ठीक है। ये जितने सूफी कवि वगैरह हुए हैं, ठीक है, जैसे मंझन वगैरह, कुतुबन वगैरह, ये लोग दोस्तों यही में रख सकते हैं, ये मध्यकालीन कवि हो जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट व्यक्ति का नाम याद रखिए, आमिर खुसरो का नाम। किसका नाम, आमिर खुसरो का नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, है कि नहीं। आमिर खुसरो ने सात सुल्तानों का काल देखा, तो उस सवाल को भी आप याद रखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल दोस्तों मैं इंडियन ज्योग्राफी से लेकर आ रहा हूं। देखिए STUDY91 की क्लास में ही फायदा है कि आने के बाद क्या होगा, हर टाइप के सवाल मिलते हैं और हर सब्जेक्ट पे सवाल मिलते हैं, ताकि हमारा फोकस हर सब्जेक्ट पर बन पाए। हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं। मेंस 2021 में पूछा गया सवाल है इंडियन ज्योग्राफी से, लिख रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा मैंग्रोव क्षेत्र गोदावरी नदी के डेल्टा पर अवस्थित है। उस मैंग्रोव क्षेत्र का नाम बताना है। जैसे लिखा कुंडापुर, जैसे लिखा होन्नावार, जैसे लिखा मालपे, जैसे लिखा कोरिंगा। क्या बताएंगे बताइए, कौन सा डेल्टा क्षेत्र पर स्थित है दोस्तों? गोदावरी नदी के डेल्टा क्षेत्र पर स्थित है। याद रखिएगा यहां पर ऑप्शन में जो कोरिंगा दे रहा है, कोरिंगा ये कहां पर स्थित है? गोदावरी नदी के डेल्टा क्षेत्र पर स्थित है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट सवाल हो जाएगा, इसको आप याद रखेंगे, ठीक है। अब अगला सवाल दोस्तों यहीं पे कर रहा है कि कोरिंगा मैंग्रोव क्षेत्र अवस्थित है, ऐसे करके पूछता है तो क्या जवाब देंगे? बस उसी सवाल को उल्टा कर लीजिएगा। यहां कैसे उल्टा कर लेंगे दोस्तों? यह गोदावरी, यह गोदावरी नदी के डेल्टा पर दोस्तों स्थित है। आप तो जानते हैं दोस्तों डेल्टा क्या होता है। हाँ, डेल्टा क्या होता है? जब नदियां दोस्तों पहाड़ से निकलती तो उनके अंदर गति होती है, वो उनकी युवावस्था होता है, ठीक है। फिर उसके बाद दोस्तों मैदानी क्षेत्र में आकर उनका रूप और विकराल हो जाता है, ठीक है। उसके बाद जहां पर इनकी समाप्ति होती है, जहां पर ये सागर से मिलती हैं जाकर के, उस समय दोस्तों ये नदियां अपने अंदर के गाद को निकाल के जमा कर देती हैं, जिसकी वजह से द्वीप का निर्माण होता है और उसी को हम डेल्टा कहते हैं, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा डेल्टा। आगे देखिए विश्व का सबसे बड़ा मैंग्रोव वन दोस्तों कहां पर अवस्थित है? पूरी दुनिया का सबसे बड़ा मैंग्रोव वन, तो याद रखिएगा ये सुंदरवन है, ठीक है। कौन सा दोस्तों? सुंदरवन का नाम सुना होगा। सुंदरवन कहाँ है दोस्तों? ये पश्चिम बंगाल में है, पश्चिम बंगाल में स्थित है सुंदरवन, ठीक है। रॉयल बंगाल टाइगर वगैरह ही पाए जाते हैं। ये दुनिया का सबसे बड़ा मैंग्रोव वन है, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा। भारत में दोस्तों मैंग्रोव वन कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? तो सबसे बड़ा मैंग्रोव वन तो दोस्तों पश्चिम बंगाल में ही है, ठीक है, पश्चिम बंगाल में पाया जाता है। दूसरे नंबर पर दोस्तों आप याद रखिए अंडमान निकोबार में पाया जाता है। कहाँ पर? अंडमान निकोबार में, ठीक है। और नीचे की तरफ जाएंगे दोस्तों तो आंध्र प्रदेश साइड दोस्तों आपको ये मैंग्रोव वन मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों और मैंग्रोव वन कहाँ मिलता है? इसके अलावा और मैंग्रोव वन आपको गुजरात साइड में मिल जाता है। और मैंग्रोव वन दोस्तों कहाँ मिल जाता है? याद रखिएगा महाराष्ट्र में भी कुछ मैंग्रोव वन देखने को मिल जाते हैं। तो ये सारे तथ्य दोस्तों आप याद रखेंगे, ठीक है। फिलहाल आपसे पूछे था कोरिंगा के बारे में, तो बता दीजिएगा कोरिंगा मैंग्रोव वन जो है ये गोदावरी नदी डेल्टा पर स्थित है, इसको आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला सवाल करते हैं, ठीक है। अगला सवाल लिख रहा है मेंस 2021 का सवाल है, ये वर्ल्ड ज्योग्राफी का सवाल है। लिख रहा है निम्नलिखित में से कौन से देश बाल्टिक सागर के तट पर स्थित नहीं है? सर आज का पेपर ना आपने टफ बना दिया है। देखिए मैंने नहीं टफ बनाया, और मैं कह रहा हूं अगर मैंने टफ बना भी दिया तो क्या गलत किया? अरे भाई वो सवाल हैं जो प्रीवियस ईयर पेपर में आयोग द्वारा पूछे गए। बड़े शान शौकत के साथ आप कह रहे हो कि हम समीक्षा अधिकारी की तैयारी कर रहे हैं, आपके मुंह से कहने से आप समीक्षा अधिकारी बन जाओगे क्या? हो सकता है मेरी बातें आपको चुभें, नाराज हूं मेरी बातों पर, लेकिन मुझे बताओ आपके सोच लेने से, आपके फॉर्म भर देने से क्या आप समीक्षा अधिकारी बन जाओगे? हो ही नहीं सकता। तब कैसे बनेंगे सर? जब आप प्रीवियस ईयर पेपर के सवाल देखेंगे, उस पैटर्न को समझने की कोशिश करेंगे और उस पैटर्न के आधार पर आप अपनी आगे की तैयारी करेंगे, तब जाके कहीं बन पाएंगे। सर ये सारी चीज कैसे पॉसिबल है? देखिए STUDY91 ने आपके सहयोग के लिए ये दो किताबें लॉन्च किया, एक हिंदी विषय की, एक जीएस विषय की, ठीक है। ये जो देख रहे हैं ना कि कैसे आयोग जो प्रश्न बनाया है, अगली बार इस प्रश्न से क्या-क्या सवाल बन सकता है, तो ये इधर दिख रहा है ना, तीन ही सवाल नहीं, इस वाली किताब में दोस्तों पांच पांच छह छह सात सात सवाल मैंने बनाकर दिखाए हैं कि आप देखिए कि आयोग क्या क्या बना सकता है। पहले तो इसका सोल्यूशन देख लीजिए। जैसे पूछ दिया सवाल कि कौन से बाल्टिक देश के किनारे स्थित नहीं है, तो दोस्तों पहले तो पता होना चाहिए ना कि कौन स्थित है, तब तो हम बताएंगे। तो आ जाओ देखते हैं दोस्तों इसके किनारे पर स्थित देश कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले तो याद रखेगा स्वीडन देश का नाम। स्वीडन देश वही दोस्तों जिसकी राजधानी स्टॉकहोम है और यहीं से नोबेल पुरस्कार बढ़ता है। उसके बगल में दोस्तों फिनलैंड देश है। कौन सा है दोस्तों? फिनलैंड देश है। इसे झीलों का देश कहा जाता है। राजधानी इसकी कहां पर है? हेलसिंकी है। इसके बाद दोस्तों रसिया देश है। कौन सा दोस्तों? रसिया देश है। इसके बाद दोस्तों याद रखेगा एस्टोनिया है। कौन सा देश है दोस्तों? एस्टोनिया। अच्छा तीन नाम ऐसे, एस्टोनिया, लाटविया लाटविया और लिथुआनिया, ठीक है, लाटविया और लिथुआनिया, ये दोस्तों तीन देश ऐसे हैं जिनका नाम क्या है, एक साथ है, ठीक है, तो इसको भी याद रखेगा। इसके अलावा दोस्तों कौन सा देश है, याद रखेगा, इसके अलावा पोलैंड देश है और ऊपर की तरफ दोस्तों याद रखेगा ये जर्मनी देश है। कौन सा हो गया, पोलैंड और जर्मनी, ठीक है। तो ये सारे देश दोस्तों बाल्टिक सागर के किनारे पर स्थित है, ठीक है। तो यहाँ पर लातविया पोलैंड तो हो ही जाएगा, लातविया रूस भी हो जाएगा, स्वीडन रूस भी हो जाएगा, ये नॉर्वे नहीं है दोस्तों, ठीक है, इस वजह से दोस्तों गलत हो जाएगा, ठीक है। नॉर्वे की राजधानी कहाँ है, नॉर्वे की राजधानी ओस्लो है। कहां पर दोस्तों, ओस्लो है। और यहीं से दोस्तों क्या बढ़ता है, याद रखेगा शांति का नोबेल पुरस्कार, ठीक है, शांति का, शांति का नोबेल कहां से दिया जाता है दोस्तों, कहां से दिया जाता है, याद रखेंगे शांति का नोबेल ये ओस्लो से दिया जाता है, नॉर्वे से। बाकी के जो नोबेल पुरस्कार हैं वो कहां से बढ़ता है, तो वो सब स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम से बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा है किस महासागर में ये बाल्टिक सागर अवस्थित है। जो बाल्टिक सागर दोस्तों वहां कौन सा महासागर है, तो हिस्सा माना जाता है अटलांटिक महासागर का। किसका हिस्सा माना जाता है, यह अटलांटिक महासागर के हिस्से में आता है, ठीक है, अटलांटिक महासागर। आगे देखिए लिख रहा है बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर को कौन कौन मिलाता है, तो एक नहर है दोस्तों जिसका नाम है कील नहर। कौन सा नहर है दोस्तों, याद रखिएगा कील नहर। ये उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर को मिलाता, आपस में जोड़ने का काम करता। तो ये सवाल भी आता है, इसी सवाल को उल्टा करके भी पूछता है कि कील नहर किसे जोड़ता है, तो क्या बताएंगे, बाल्टिक सागर को और उत्तरी सागर को ये कील नहर जोड़ता है, तो इसे भी आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। तो इंडियन ज्योग्राफी तक सवाल हम लोगों ने कवर कर लिया। अब अगला सवाल दोस्तों भारतीय राज व्यवस्था नहीं, अभी जनसंख्या एवं नगरीकरण का सवाल है, ठीक है। ये सवाल मेंस परीक्षा 2017 में पूछा गया सवाल है। लिख रहा है 2011 की जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश यूनियन टेरिटरी की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है, यूनियन टेरिटरी का। कह रहा है किस केंद्र शासित प्रदेश की जनसंख्या घनत्व क्या दोस्तों न्यूनतम है। जनसंख्या घनत्व किसे कहते हैं, प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की कुल संख्या, ठीक है। तो दोस्तों अगर यही न्यूनतम जनसंख्या घनत्व तो राज्य का पूछ लेता, ठीक है, कि न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है, तो हम बताते हैं दोस्तों अरुणाचल प्रदेश है। क्या है दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश क्या है, न्यूनतम जनसंख्या घनत्व है। यहाँ प्रति वर्ग किलोमीटर में दोस्तों कितने लोग रहते हैं, मात्र पंद्रह लोग। कई जगह पे आंकड़ा दोस्तों सत्रह दिया हुआ है, तो दोनों आप याद रख सकते हैं, पंद्रह से सत्रह लोग रहते हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों सबसे कम जनसंख्या किस केंद्र शासित प्रदेश में रहती है, तो याद रखेंगे अंडमान निकोबार द्वीप समूह में, ठीक है, याद रखेंगे यहां पर सबसे कम जनसंख्या रहती है, यह भी याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ लीजिए। अगला सवाल दे रहा है दोस्तों कि सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व वाला यूनियन टेरिटरी कौन सा है, तो सिंपल सी बात है भैया दिल्ली है। कौन है दोस्तों, दिल्ली जो है ये सबसे ज्यादा घनत्व वाला है। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा दोस्तों, तो पहले समय में दोस्तों पश्चिम बंगाल कहा जाता था, अब पश्चिम बंगाल का रिकॉर्ड किसने तोड़ दिया है, तो बिहार ने तोड़ दिया है, ठीक है। लिख रहा है भारत का जनसंख्या घनत्व कितना, पूरे भारत का जनसंख्या घनत्व कितना दोस्तों, तो ये है तीन सौ बयासी वर्ग किलोमीटर वर्ग प्रति किलोमीटर, ठीक है। क्या दोस्तों? तीन सौ बयासी वर्ग प्रति किलोमीटर दोस्तों, ये क्या है? पूरे भारत का जनसंख्या घनत्व, ठीक है। ऐसे गलत हो गया ये, थोड़ा सा सही करिए इसको, ठीक है, तीन सौ बयासी प्रति वर्ग किलोमीटर ये होना चाहिए, ठीक है। अच्छा मान लीजिए आज भारत का पूछा है, कल आपसे उत्तर प्रदेश का पूछ दिया, तब कितना बताएंगे? याद रखेंगे आठ सौ उनतीस वर्ग किलोमीटर है। कितना दोस्तों? आठ सौ उनतीस वर्ग किलोमीटर किसका है दोस्तों? ये पूरे उत्तर प्रदेश का है, ठीक है। इस तरह से दोस्तों सवाल आजकल पूछे जाते हैं, तो आप इसे भी याद रखेंगे, ठीक है। देखिए डेली के क्लास में हम कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऐसा डेटा देखते हैं जो आपके परीक्षा में बार बार रिपीट करता है, तो आपके लिए बेहतर रहेगा ये पढ़ना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल करते हैं। अगला सवाल दोस्तों भारतीय राज्य व्यवस्था से संबंधित सवाल है और मेंस परीक्षा दो हज़ार इक्कीस का सवाल है। लेकिन अब भारत के संविधान के अनुसार अनुच्छेद तीन सौ के अनुसार भारत सरकार का कानूनी नाम है, ठीक है। देखिए ये अनुच्छेद तीन सौ के अनुसार फिलहाल बता दूं, द यूनियन ऑफ इंडिया दोस्तों ये भारत सरकार का नाम है। लेकिन दोस्तों अगर यहीं पे हमसे पूछ ले दोस्तों अनुच्छेद तीन सौ क के बारे में, किसके बारे में? क के बारे में, तो यहां याद रखेगा यहां संपत्ति के अधिकार के बारे में बताएगा, ठीक है, संपत्ति के अधिकार के बारे में बताया गया। अब आप कहेंगे सर संपत्ति के अधिकार के बारे में तो हमने कहीं मूल अधिकार में सुना था, लेकिन मूल अधिकार से संपत्ति के अधिकार को बाहर निकाल दिया गया कब? जब चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ, ठीक है। फिलहाल सवाल पर आइए, अनुच्छेद तीन सौ में दोस्तों भारत का नाम दिया है और तीन सौ क या तीन सौ ए में संपत्ति के अधिकार को कानूनी अधिकार बताया गया। क्या अधिकार बताया गया दोस्तों कि यह किस प्रकार का अधिकार है? अब यह कानूनी अधिकार है। क्या दोस्तों? अब यह कानूनी अधिकार है, यह मूल अधिकार में नहीं आता है, ठीक है। आगे बढ़िए, लेकिन अब भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में किसका वर्णन है? अनुच्छेद एक जब पढ़ते हैं दोस्तों तो इसमें राज्यों का संघ के रूप में निर्मित है, ठीक है, ठीक है। क्या है? राज्यों का संघ के रूप में, संघ का रूप, राज्यों का संघ का रूप दोस्तों वर्णित है दोस्तों, ये आप याद रखेंगे। संघ तथा राज्य क्षेत्र का उल्लेख संविधान की कौन सी अनुसूची में किया गया? यहां पर क्या लिख दिया दोस्तों? सीधे अनुसूची कर दिया। तो जो पहली अनुसूची है वो पहली अनुसूची ही किसके बारे में बताती है दोस्तों? संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र की व्याख्या करती है। किसकी व्याख्या करती है? संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र, ठीक है, उसके राज्य क्षेत्र की व्याख्या करती है, याद रखेंगे, ठीक है। अनुच्छेद तीन सौ क या तीन सौ ए पूछ दे रहा दोस्तों, तो याद रखेगा ये संपत्ति के अधिकार से संबंधित है। किससे संबंधित है? यह संपत्ति के अधिकार से संबंधित है। और याद रखेंगे किस संविधान संशोधन द्वारा इसको मूल अधिकार से बाहर कर दिया गया, तो चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के तहत इसको कहां रख दिया गया है? मूल अधिकार से हटा करके इसको तीन सौ क में रख दिया गया, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा दोस्तों आप एक्सप्लेनेशन याद रखिएगा, ये सारी इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो मैं बता रहा हूं आपके समीक्षा अधिकारी परीक्षा के लिए, ठीक है। आगे बढ़िए दोस्तों, अगला सवाल किस चैप्टर से दे रहा है? तो अगला है दोस्तों भौतिक या रसायन विज्ञान से एक सवाल यहां से कर लेते हैं। साइंस से हमने दो सवाल किया है, एक भौतिक रसायन एक साथ किया, जीव विज्ञान के सवाल हम अलग से करेंगे, ठीक है। तो प्री परीक्षा दो हज़ार इक्कीस का ही सवाल है, पढ़िए क्या लिखा है, लिख रहा है एक सितार में किस प्रकार की ध्वनि तरंगे उत्पन्न होती हैं, ठीक है। अब यहीं पर रुक जाएं दोस्तों, अभी ध्वनि तरंगे के बारे में बाद में बता दूंगा, पहले आप एक चीज समझ लो। एक होता दोस्तों अनुप्रस्थ तरंगे और एक होती दोस्तों अनुदैर्ध्य तरंगे। क्या होती दोस्तों? अनुप्रस्थ तरंगे और अनुदैर्ध्य तरंगे, ठीक है, दो चीजें होती, ठीक है। अब ध्यान दीजिए दोस्तों क्या इंपॉर्टेंट है। अनुप्रस्थ तरंगे, अनुदैर्ध्य तरंगे जो मैं अपने देसी स्टाइल में आपको सिखा सकता हूं एक लाइन में, वो है दोस्तों कि अनुप्रस्थ में एक शब्द लगा है प्र, प्र से दोस्तों पकड़िएगा प्रस्थान। क्या पकड़िएगा दोस्तों? प्रस्थान। अब देखिए मान लीजिए एक कमरा है, उस कमरे में आप जोर जोर से चिल्ला रहे हो, कमरे के बाहर आपकी आवाज जाएगी कि नहीं जाएगी? सर बिल्कुल जाएगी। ये सर इतना घटिया सवाल आप पूछ रहे हैं, घटिया नहीं भाई, जो समझाना चाह रहा हूं वो समझाओ, देसी स्टाइल में समझाना है ना, समझो। तो आप कहा, आपने कहा कि कमरे के बाहर पूरा आवाज जाएगा, ठीक है। मान लो हमने एक से दो गेट बंद कर दिया तो सर आवाज तो तब भी जाएगी। अच्छा चलिए ठीक है। अब एक काम करते हैं, कमरे को बंद करके, मान लो दो दरवाजे से बंद करके अंदर हमने एक लाल लाइट जला दिया, क्या बाहर वाले को पता चलेगा क्या? नहीं सर, थोड़ा मुश्किल है। अगर कमरे में कहीं सुराग नहीं होगा तो बाहर वाला नहीं जान पाएगा कि अंदर कौन सी कलर की लाइट जल रही है या कितनी लाइट जल रही है, सर ये नहीं जान पाएगा। लेकिन आवाज के मामले में जान जाएगा कि बच्चा बोल रहा है कि बूढ़ा बोल रहा है कि औरत बोल रही, सब जान जाएगा वो। क्यों? अच्छा ऐसा क्यों होता है? देखिए अनुप्रस्थ में जो मैंने प्र बताया, प्र माने प्रस्थान, तो याद रखेगा प्रकाश को प्रस्थान करने के लिए स्थान होना चाहिए, ठीक है। प्रकाश सीधी दिशा में चलता है, प्रकाश जो होता है सीधे दिशा में चलता है, यह हमेशा याद रखेंगे। और ध्वनि तरंगे क्या होती हैं, वो कहीं से भी स्थान मिल जाएगा, सुराग से भी बाहर आ जाएंगे, ठीक है। इसलिए दोस्तों प्रकाश वगैरह किसका एग्जाम्पल है, यह अनुप्रस्थ तरंगों का एग्जाम्पल है। और ध्वनि हमेशा किसका एग्जाम्पल है, तो याद रखिएगा अनुदैर्ध्य तरंगों का एग्जाम्पल है। बात इतनी समझ में आ गई। अब आगे बढ़िए, लेकिन आप ध्वनि तरंगे उत्पन्न होती हैं, ठीक है। तो पहले अनुप्रस्थ जहां जहां लिखा उनको तो आप कट कर दीजिए, अनुप्रस्थ का तो हमें कोई बात ही नहीं करना है। बचता है दोस्तों अनुदैर्ध्य। क्या बनता है दोस्तों? अनुदैर्ध्य। अच्छा एक चीज और बताइए, लेकिन एक चीज और बताइए, अब एक कॉमन चीजें होती हैं। अब यहाँ पे दोस्तों अभी मत काटिए, अभी मत काटिए, एक चीज, एक कॉन्सेप्ट और समझाना है, ठीक है। अब देखिए जब आप ध्वनि पढ़ेंगे तो ध्वनि में दोस्तों आप दो तरह की ध्वनियां पढ़ेंगे। ध्वनि में दो तरह की ध्वनि पढ़ते हैं। कुछ ध्वनियां होती हैं जो सीधे दिशा में गमन करती हैं और कुछ ध्वनियां होती हैं जो कैसे भी चली जाती हैं। जैसे कमरे में से आपने आवाज लगाया तो आवाज कहीं भी चली गई ना, दूर भी चली गई ना आवाज, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। तो जैसे कहीं बांसुरी बजता है ना तो आप दूर से सुनते हैं, ठीक है, ठीक है, नदिया किनारे कौन बांसुरी बजा रहा है, ठीक है। और कहीं मान लो सपेरा अपना बीन बजाता तो उसे भी आप कहीं दूर से सुन लेते हैं। तो जो आप दूर से सुन लेते हैं दोस्तों, जैसे जैसे बांसुरी की आवाज हो गई, जैसे क्या हो गया दोस्तों, बांसुरी की आवाज हो गई, जैसे बीन की आवाज हो गई, जैसे किसी तरह के बाजे की आवाज हो गई, ये सब आप सुन लेते हैं तो दोस्तों ये अनुदैर्ध्य में आता है। लेकिन कुछ ध्वनियां ऐसी होती हैं जो अनुप्रस्थ में आती हैं। किसमें आती हैं दोस्तों? अनुप्रस्थ में। ये जितने तार से बजाने, तार वाली जो ध्वनि होती है, जितनी भी तार वाली ध्वनि होती है, अपने भाषा में समझिए। अब तार वाली ध्वनि कैसे, जैसे गिटार टंग टंग, ठीक है, तो वो ध्वनि दोस्तों अनुप्रस्थ में जाती है, ठीक है। जैसे तार में क्या हो गया, जैसे गिटार हो गया, जैसे सितार हो गया, जैसे वीणा हो गया, ठीक है। तो ये सब दोस्तों किसका एग्जाम्पल है, ये ना चाहते हुए भी अनुप्रस्थ में आ जाती है। अब आपसे क्या पूछा था, आपसे सितार पूछा था। तो पता है जो बच्चा आधा अधूरा पढ़ा होगा ना, कंफ्यूजन में पक्का ही सवाल गलत कर देगा, ठीक है। आइए अब देखते हैं, और ये प्रगामी नहीं होता, ध्वनियां हमेशा अप्रगामी में चलती हैं, तो दो ऑप्शन तो कटे। अब यहां पर देखिए, क्योंकि सितार है इसलिए अनुप्रस्थ में जाएगा, इसलिए अप्रगामी एवं अनुप्रस्थ दोनों होगा। इतना डिटेल जो नहीं जानता होगा जवाब नहीं दे पाएगा, और मुझे नहीं लगता कि आ, आ, और कोई आपको इतना समझा पाए या बता पाए, ठीक है। आप जब तक सवालों को नहीं देखेंगे प्रीवियस ईयर ना, ठीक है, तब तक पढ़ने का मजा नहीं है। आप एक बार सवालों को पढ़ लीजिए, फिर किताब उठाएंगे ना तो दिल से लगेगा क्या इंपॉर्टेंट, हमसे पूछो हम बता दें, ठीक है। आपको ऐसा फील होगा कि हमसे पूछो हम बताएं क्या क्या पढ़ना चाहिए, साइंस में कहां कहां सवाल पूछता है, ये आपको ऑटोमेटिक पता चलेगा। चलिए आइए बात करते हैं दोस्तों। लिख रहा है ध्वनि तरंगे किस प्रकार की तरंगे होती है, तो सामान्यतः ध्वनि तरंगों को हम क्या कहते हैं दोस्तों, हम उन्हें अनुदैर्ध्य तरंगे कहते हैं। क्या कहते हैं, हम उन्हें अनुदैर्ध्य मानते हैं, जैसा कि मैंने आपको सिखाया। और प्रकाश तरंगे हमेशा अनुप्रस्थ होती हैं, ये तो विशेष केस में समझाया, ठीक है। आगे देखिए, कर निर्वात में, निर्वात मतलब क्या होता है, वैक्यूम, जहां पर वायुमंडल ना हो, ठीक है। इसीलिए एक सवाल आता है, क्या चंद्रमा पे एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से बात कर सकता है? नहीं बात कर सकता। क्यों? ध्वनियों को चलने के लिए क्या चाहिए, वायुमंडल की जरूरत होती है। निर्वात में ध्वनियां नहीं चलती, निर्वात में प्रकाश चल सकता है लेकिन ध्वनियां नहीं चलती हैं। कारण निर्वात में संचरण नहीं कर सकती हैं। कौन नहीं कर सकती हैं? तो ये जो ध्वनि होती है दोस्तों, ये निर्वात में नहीं चल सकती है। ध्वनि का तारत्व दोस्तों किस पर निर्भर, किस पर निर्भर करता है? तो इसका तारत्व जो होता है ये आवृत्ति पर निर्भर करता है। ये भी सवाल आ सकता है परीक्षा में, ठीक है। ये आवृत्ति पर निर्भर करता है। ध्वनि तरंगे चल सकती हैं, कहां पे चल सकती हैं दोस्तों? तो याद रखेंगे, ऐसे करेंगे तो इनको ठोस प्लस गैस दोनों जगह चल सकती हैं, निर्वात को छोड़ करके, ठीक है। ध्वनि तरंगे दोस्तों ठोस में भी चली जाती हैं। ठोस में जैसे आप रेलवे की पटरी पर दोस्तों जो लोहा होता है ना, ठीक है, उससे भी दोस्तों पता चल जाता है कि ट्रेन आने वाली है, ठीक है, तो वहां भी चल सकती हैं। लेकिन याद रखेंगे यहां पर द्रव मैंने नाम नहीं लिखा, लिक्विड, लिक्विड में ध्वनि तरंगे नहीं चलती हैं, ठीक है। इसलिए पानी के अंदर से अगर कोई व्यक्ति किसी को आवाज भी दे तो पता नहीं चलने वाला, ठीक है। तो ये चीजें आप याद रखेंगे। आगे बढ़िए दोस्तों, अगला सवाल बायोलॉजी से पूछा गया सवाल है, यह भी स्पेशल सवाल है। ये दोस्तों आपके मेंस परीक्षा 2021 में पूछा गया सवाल है, ठीक है। लिख रहा है कौन सा प्रथम सफल क्लोन जानवर है, ठीक है। सबसे पहला क्लोन किसका बनाया गया था? तो क्लोन वाला जानवर दोस्तों कुत्ता नहीं है, खरगोश नहीं है, गिबन नहीं है, क्या दोस्तों? भेड़ है। क्या है दोस्तों? भेड़। डॉली नाम की एक भेड़ बनाई गई थी जो दुनिया की पहली क्लोन जानवर मानी जाती है। तो पहला सवाल दोस्तों यहां पर आ रहा है कि क्लोनिंग की खोज कब और किसने किया था, ठीक है, ये भी बड़ा अच्छा सवाल है। तो याद रखेगा इसकी खोज किया था डॉक्टर इयान विलमुट ने। किसने किया था दोस्तों? डॉक्टर इयान, इयान विलमुट ने दोस्तों इसकी खोज किया था। अगला सवाल लिख रहा, हाल ही में भारत की पहली क्लोन देसी गिर। अच्छा मैं इसके नाम बता दूं, ये जो भेड़ था ना, इसका नाम था दोस्तों भेड़ था, इसका नाम था दोस्तों डॉली। क्या नाम था दोस्तों? डॉली, जिसका सबसे पहला क्लोन तैयार किया गया था, ठीक है, इसको याद रखेंगे। कह रहा हाल, अच्छा इस समय दोस्तों हाल ही में गिर गाय ने गंगा नाम के एक बच्चे को जन्म दिया और हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी इसको देखने गई हुई थी। तो ये सवाल तो पक्का जो है परीक्षा में आ सकता है, ठीक है। तो यहां पर उसका नाम क्या दिया गया था दोस्तों? गंगा नाम दिया गया था, तो ये आप याद रखेंगे। लिख रहा चंद्रमा पर कदम रखने वाला पहला जानवर कौन सा था? तो याद रखेगा पहला जानवर कुतिया था। कौन था दोस्तों? कुत्ता था। लाइका नाम का कुतिया थी ना, ठीक है, लाइका नाम की कुतिया थी दोस्तों, ठीक है, कुतिया याद रखेगा। सबसे पहले इसी ने क्या किया था? कदम रखा था, यही नाम था ना, ठीक है, इसको याद रखेगा। लोग कुत्ता कुत्ता बोलते हैं, लेकिन अच्छा कब ये चंद्रमा पर गया था दोस्तों? तो 1969 में, ठीक है। और याद रखेंगे यहां पर नील आर्मस्ट्रांग भी गए थे। कौन गए थे दोस्तों? नील आर्मस्ट्रांग भी गए थे। तो इनका कदम पहले नहीं पड़ा था, चंद्रमा पर सबसे पहले इस लाइका नाम की कुतिया का कदम पड़ा था, ठीक है। आगे, भारत में पाया जाने वाला पूंछ रहित एकमात्र वानर है। सर सवाल तो क्या पूछा, आप सवाल क्या बता रहे हैं? अरे यहां पर एक ऑप्शन दिया भाई गिब्बन, ठीक है, मैं इसीलिए ला रहा हूं दोस्तों, याद रखिएगा। यहां पर एक है उसका नाम है हुलाक गिब्बन। क्या नाम दोस्तों? हुलॉक, हुलॉक गिब्बन। ये दुनिया में एकमात्र ऐसा बंदर है, एकमात्र ऐसा बंदर है जिसके पास पूंछ नहीं है। क्या कहा सर? बिना पूंछ का बंदर, बिना पूंछ का बंदर, हाँ बिना पूंछ का बंदर दोस्तों ये पाया जाता है। सर हमको देखना है कहां मिलेगा? पूर्वोत्तर भारत में जाइए, वहीं पर दोस्तों मिलेगा। पूर्वोत्तर भारत साइड में इसकी बहुतायत मात्रा पाई जाती है, बिना पूंछ वाला बंदर। सर देख तो नहीं पाएंगे, काम करें गूगल सर्च कर लिया जाए, बिल्कुल कर लीजिए, ठीक है, आज ही करिए। इसी तरह के फैक्ट तो नितिन सर खोजते हैं, इन किताबों में इसी तरह की बातें लिखी गई हैं। पढ़ने का मन है, जैसे यहाँ एक दो तीन चार पॉइंट है, इस किताब को खरीदोगे तो पांच छह सात पॉइंट मिल जाएगा, इसीलिए किताब जरूरी है। वैसे मैं सात पॉइंट भी ऐड कर सकता था, बट जगह की वजह से दोस्तों मैं नहीं ऐड कर पाया। तो दोनों किताब इंपॉर्टेंट है, आप ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं हमारे वेबसाइट एप्लीकेशन से, बाकायदा आपको ट्रैकिंग आईडी दिया जाता है, तो घबराइए मत, परेशान मत होइए, ठीक है। STUDY91 के प्लेटफॉर्म से दो किताबें लॉन्च की गई हैं। आपको कोई दिक्कत हो रहा, डाउट हो रहा दोस्तों, तो आप इस व्हाट्सएप नंबर से डायरेक्ट कनेक्ट कर लीजिए, हमारी टीम आपको बता देगी। इसी नंबर से लेकिन कनेक्ट होएगा, ठीक है। इस वाले नंबर पे कॉलिंग सुविधा है, इस वाले नंबर पे अभी व्हाट्सएप सुविधा दिया गया है, तो आपको पूरा दोस्तों गाइड किया जाएगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल करते हैं, ठीक है। अगला सवाल मेंस परीक्षा 2021 में पूछा गया सवाल है और हमारा सब्जेक्ट है इकोनॉमिक्स, अर्थशास्त्र। सर यही तो विषय है जो दिमाग खराब करता है, जो हम पढ़ना नहीं चाहते, जो जीवन भर समझ में नहीं आया, ठीक है। और मैं कहता हूं सबसे आसान, ठीक है। आइए देखिए क्या लिखा है। कह रहा ऊर्जा क्षेत्र पर ब्याज भुगतान बाहर कम करने हेतु भारत सरकार ने कौन सी योजना आरंभ किया, ठीक है। कौन सी योजना दोस्तों यहां पर भारत सरकार ने स्टार्ट किया, किसके लिए? ब्याज भुगतान भार को कम करने के लिए। तो यहां पर दोस्तों उदय योजना की शुरुआत हुई। किसकी योजना, योजना आई दोस्तों?
उदय योजना, ठीक है, उदय योजना की स्टार्ट किया गया। अब एक अलग सवाल मैं दे रहा हूं दोस्तों, जैसे मान लीजिए सवाल आ गया कि उदय योजना ये भारत सरकार द्वारा कब स्टार्ट किया गया, किस लिए किया गया, तो समझ में आ गया कि ब्याज भुगतान के भार को कम करने के लिए, लेकिन कब किया गया ये पूछेगा तो क्या बताएंगे दोस्तों, 2015 में किया गया। अब ये भी पूछ सकता है कि 2015 में कब किया गया, तो याद रखेंगे 5 नवंबर को किया गया। 5 नवंबर 2015 को योजना शुरू हुआ था। इसके ठीक पहले दोस्तों उजाला योजना आई थी, ठीक है, उजाला योजना पहले आई थी, उदय बाद में आया था। उजाला योजना 5 जनवरी को ही आ चुकी थी, ठीक है, 5 जनवरी 2015 को ही उजाला योजना आ गई थी और ये वाली योजना दोस्तों 10 महीने बाद आती है 5 नवंबर को, ठीक है, उदय योजना, ये भी याद रखेगा। जैसे उदय योजना का संबंध दोस्तों ब्याज भुगतान भार कम करने से संबंधित है, वैसे ही उजाला योजना का संबंध किससे है, तो याद रखिए एलईडी बल्ब वितरण करने से। किससे संबंधित दोस्तों, एलईडी बल्ब वितरण करने से। क्यों, एलईडी बल्ब लग जाएगा तो ऊर्जा बचत होगी, है कि नहीं। पहले सौ सौ दो दो सौ वाट के बल्ब जलते थे, अब दस बीस वाट में काम चलता है, तो ऊर्जा बचत हो रही है ना, वही है। एक ऑप्शन में दिया दोस्तों जो सौभाग्य योजना दिया है, ये सौभाग्य योजना दोस्तों कब स्टार्ट किया गया, तो याद रखिएगा ये 2017 में स्टार्ट किया गया, ठीक है। सौभाग्य योजना 2017, मुझे डेट नहीं पता है, सितंबर में स्टार्ट हुआ दोस्तों, सितंबर में, ये आप याद रख सकते हैं। सितंबर 2017 में सौभाग्य योजना शुरू किया गया था, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। सौभाग्य योजना का पर्पज दोस्तों क्या था, उद्देश्य क्या था, सौभाग्य योजना का उद्देश्य क्या था, तो याद रखेगा हर घर को सोलर पैनल, हर घर हर हर घर सोलर सोलर पैनल दोस्तों वितरित करना, ये दोस्तों सरकार ने अपना लक्ष्य रखा है। एक ऑप्शन यहाँ पे और दोस्तों ऊर्जा गंगा योजना, क्या कोई बच्चा बता सकता है कि ऊर्जा गंगा योजना का संबंध किससे है? ऊर्जा गंगा योजना के तहत दोस्तों जैसे सीएनजी लाइन होती है ना, वैसे दोस्तों यहाँ पाइप्ड नेचुरल गैस की बात होती है, पीएनजी की बात होती है। सीएनजी की जगह क्या हो जाता है, पीएनजी। पीएनजी मतलब क्या हो जाता है, piped pipe piped piped natural gas, ठीक है, पाइप्ड नेचुरल गैस, ठीक है, याद रखेगा इसके वितरण से संबंधित है कौन सा, ये ऊर्जा गंगा योजना, तो आप इसे भी याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल करते हैं। अगला सवाल दोस्तों इन्वायरमेंट से आ जाएगा, वही विषय है ना, इन्वायरमेंट पर्यावरण से संबंधित सवाल है। मेंस 2021 की परीक्षा में पूछा गया था। लिख रहा भारत के प्रथम जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना को कब लागू किया गया? 2012 में किया गया, 2015 में किया गया, 2008 में किया गया या सन 2000 में किया गया? कब किया गया था दोस्तों राष्ट्रीय कार्य योजना, ये प्रथम जलवायु परिवर्तन पर कब स्टार्ट किया गया? तो याद रखेंगे ये स्टार्ट किया गया था वर्ष 2008 में, ठीक है। ये कब स्टार्ट किया गया था? यूपीए की सरकार थी कांग्रेस की, वर्ष 2008 में। लिख रहा दोस्तों संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन कार्यक्रम यानी यूएनएफसीसी जो है दोस्तों, इसकी स्थापना कब हुई है? तो इसकी स्थापना तो दोस्तों वर्ष उन्नीस सौ बानवे में ही हो चुकी थी। यहाँ पे यूएन का मतलब क्या हो जाता है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र यानी यूनाइटेड नेशन हो जाता है। क्या हो जाता है? यूनाइटेड नेशन हो जाता है, ठीक है। अब बच्चे एफसीसी का मतलब नहीं समझते हैं, एफ माने हो जाता है दोस्तों फ्रेमवर्क, ठीक है, यूनाइटेड नेशन फ्रेम फ्रेमवर्क, ठीक है। अब उसके बाद सीसीसी, ये जो ट्रिपल सी है, कोर्स ऑन कंप्यूटर कोर्स नहीं, Convention of climate change क्या होता है दोस्तों? Convention convention of climate climate change, ये इसका दोस्तों फुल फॉर्म होता है। तो परीक्षा में यह भी आता रहता है। इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बानवे में। अगला सवाल दे रहा है कि हरित जलवायु कोष की स्थापना दोस्तों कब किया गया? किसकी स्थापना? हरित जलवायु कोष की स्थापना। तो याद रखिएगा कॉप सिक्सटीन चल रहा था। कॉप सिक्सटीन मतलब कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी सिक्सटीन, ठीक है। ये दो हज़ार दस में दोस्तों ये कॉप सिक्सटीन चल रहा था वर्ष 2010 में, ठीक है। जिसका इस शिखर सम्मेलन का नाम था दोस्तों कांकुन शिखर सम्मेलन। कौन सा था दोस्तों? कांकुन शिखर सम्मेलन, ठीक है। ये उसी शिखर सम्मेलन के दौरान दोस्तों किसके आधारशिला रखी गई है? हरित जलवायु कोष के आधारशिला रखी गई है। अगला सवाल लिख रहा है दोस्तों, कार्टाजेना प्रोटोकॉल का संबंध दोस्तों किससे है? तो याद रखिएगा जैव सुरक्षा से। किससे संबंधित दोस्तों? यह प्रोटोकॉल जैव सुरक्षा से संबंधित है। एक सवाल और आ सकता है कि कार्टाजेना प्रोटोकॉल कब अस्तित्व में आया? तो याद रखिएगा 2000, सन 2000 में, ठीक है। 2000 में अपनाया गया था कार्टाजेना प्रोटोकॉल, लेकिन लागू दोस्तों बाद में हुआ, ठीक है। अगर लागू की बात हो जाए तो लागू कब किया गया? लागू किया गया 2003 में, ठीक है। कब लागू किया गया? 2003 में। और आया कब था? सन 2000 में आया था। कार्टाजेना प्रोटोकॉल ये किससे संबंधित है? ये जैव सुरक्षा से संबंधित है, तो इसे भी आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। वो सवाल पढ़ने की कोशिश करिए जो सच में परीक्षा में आते हैं, तब तो आपको लगेगा कि वाकई समीक्षा अधिकारी की तैयारी हमें करनी कैसे है, ठीक है। एग्रीकल्चर सर वो चैप्टर, ये चैप्टर तो हम देखते ही नहीं, ये मान के चलते हैं कि परीक्षा में एक सवाल नहीं करेंगे। अरे भाई आप STUDY91 की क्लास से जुड़ो ना, हम तो डेली इस चैप्टर पे चर्चा करते हैं, कोई भी एक दिन छूटा है चैप्टर नहीं ना, और कभी छूटेगा भी नहीं। एग्रीकल्चर का यह सवाल दोस्तों प्री परीक्षा 2021 में पूछा गया है। लिखा दोस्तों कौन सा सुमेलित नहीं है बता देना है। तो सरसों की प्रजाति क्या वरुणा है? बिल्कुल सही है। मटर की प्रजाति सपना बिल्कुल सही है। अलसी की प्रजाति सूर्या नहीं होती दोस्तों, सूर्या जो दोस्तों ये पपीते की प्रजाति होता है, इस वजह से ऑप्शन क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। बाकी मूंगफली की प्रजाति का नाम कौशल है। तो यहां जो पपीता लिखा दोस्तों याद रखेंगे पपीते की प्रजाति का नाम क्या दोस्तों? सूर्या। और जो आपके सामने अलसी लिखा दोस्तों, अलसी जवाब आप तब देते जब आपसे पूछता गरिमा का नाम। किसका पूछता दोस्तों? गरिमा का नाम, तब आप अलसी देते। सरसों की प्रजाति का नाम क्या दोस्तों? याद रखेंगे वरुणा है। मटर की प्रजाति का नाम क्या है? मटर की प्रजाति का नाम सपना है। और मूंगफली की प्रजाति का नाम क्या दोस्तों? कौशल है। क्या नाम दोस्तों? कौशल है, ठीक है। ये सारी बातें आप याद रखेंगे, काफी इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। कैसे याद रखा जाए? कुछ छोटे मोटे ट्रिक बना लीजिए। जैसे मटर को याद रखिए, मटर से छोला याद रखिए, मटर से छोला याद रखिए और छोला से पानी पूरी याद कर लीजिए। मैंने ऐसे ही किया है, ठीक है। पानी पूरी याद कर लीजिए। अब पानी पूरी सपने में आता है इसलिए सपना याद कर लीजिए। तो ऐसे मैंने बना बना के याद किया है। जैसे सरसों, सरसों क्या किया जाए दोस्तों? सरसों दोस्तों, सरसों अगर मैं आपको दे दूं लीजिए सरसों आप फोड़ दीजिए, तो आप चाहे कितना भी जिम किया हो एक सरसों का दाना अपने हाथ से पिचका नहीं सकते, ठीक है। तो पिचका नहीं सकते, तो इसका संबंध सर वरुणा से कैसे है? वरुण मतलब पानी, वरुण जल देवता कहा जाता है, आपका पानी निकल जाएगा, पानी मतलब पसीना निकल जाएगा, लेकिन आप ये काम कर नहीं सकते। इस तरह से दोस्तों इसका ट्रिक देखिए, अगर ट्रिक नहीं बनाएंगे नितिन सर ना, तो आपको क्या लगता है नितिन सर क्या गूगल है? हाँ, कैसे रट लेंगे नितिन सर ये सारी बातें? रटते नहीं है भाई, छोटा छोटा फार्मूला बना लेते हैं, हमेशा याद रहता है। अब गरिमा एक लड़की है जो बहुत आलसी है, मैंने इसको ऐसे याद कर लिया तो आलसी से अलसी याद हो गया, ठीक है। पपीता सूर्या याद रखेगा, ठीक है, पपीता को सूर्या, सर कैसे सूर्य याद रख लिए, ठीक है, ये आसान था, कुछ चीजें याद करनी पड़ती है हल्का फुल्का, बाकी कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलिए ऐसे ही याद कर सकते हैं, मतलब एक और है, मैं बताऊं क्या, मतलब बोला नहीं चाहता। देखिए पपीता में एक शब्द पीता है, ठीक है, पीता है तो पीने का काम सूर्य के सामने नहीं, रात में चोरी छुप के, हाँ, तो इस तरह से इसके अपोजिट में याद रखेंगे। बाकी मूंगफली में दोस्तों क्या है, कौशल है, ठीक है, तो कौशल क्या है, कौशल चाहिए, मूंगफली के दाने खोलिए खाइए, ठीक है, तो याद रखिए। चलिए खैर आगे बढ़ते हैं, छोटी छोटी बातें याद रखेंगे तो धीरे धीरे याद हो जाता है, ठीक है। जैसे किताब लिखते समय याद हुआ, कुछ बनाते समय याद हुआ, पीपीटी बनाते समय याद हुआ, फिर अब जब फाइनल पढ़ा रहे हैं तब याद हुआ, ठीक है, तो सारी चीजें ध्यान में रहती हैं। प्री परीक्षा 2021 में पूछा गया सवाल है, साइंस एंड टेक का सवाल दे रहा है, लिख रहा है सोलर इंपल्स टू विमान ने जुलाई 2016 में अपनी विश्व भ्रमण यात्रा किस स्थान पर दोस्तों पूर्ण किया। पहले आप जान लीजिए सोलर इंपल्स टू है क्या दोस्तों, तो याद रखेगा ये दुनिया का पहला सोलर यान है। क्या दोस्तों, सोलर यानी सौर ऊर्जा से चलने वाला यान है, ठीक है। इसने दोस्तों पूरे दुनिया का चक्कर लगाने का ठाना, भारत में आया तो लेट हो गया <laughs> भारत में आया, इसको लैंडिंग की अनुमति नहीं मिल रही थी, ठीक है, लेट हो गया तो बड़ा झेलना पड़ा। आइए पहले हम शुरुआत करते हैं यहां से। उत्तर जानना चाहेंगे तो अबू धाबी उत्तर है, पहले मामले को समझ जाइए, ठीक है। पूछ रहा दोस्तों सौर ऊर्जा का उपयोग कर दुनिया का चक्कर लगाने वाला पहला विमान कौन सा दोस्तों, तो इसका नाम है सोलर इंपल्स टू। क्या नाम दोस्तों, सोलर इंपल्स टू, ये दुनिया का पहला सौर ऊर्जा से चलने वाला विमान है। करा सौर ऊर्जा से चलने वाला पहला विमान था, ठीक है, दुनिया का चक्कर लगाने वाला ये विमान है, बट दोस्तों पहला विमान था उसका नाम था सनराइज, ठीक है। अब यहीं पे ध्यान देना है, आपसे यहां क्या पूछा, चक्कर, विश्व भ्रमण बोल दिया ना, विश्व भ्रमण मतलब दुनिया का भ्रमण करना है, दुनिया का चक्कर लगाना है। यहां भी सवाल में चक्कर शब्द दे दिया, तो अगर चक्कर की बात करेगा तब आप सोलर इंपल्स टू बताइएगा। मान लीजिए एग्जामिनर ने क्या किया, ये खाली पूछ दिया कि सौर ऊर्जा से चलने वाला पहला विमान, चक्कर की बात ही नहीं किया। अब हर बच्चा पढ़ के रखा सोलर इंपल्स टू, ऑप्शन मिला ले दौड़े पड़ा सोलर इंपल्स टू। हमारा तो एक नंबर सही, हमने पढ़ा था कहीं पे, क्या पढ़ा था भूल गए, चक्कर नहीं पढ़ा था, इंपल्स टू पढ़ा था, चक्कर नहीं पढ़ा था। तो ध्यान दीजिए इस तरह से चीजें इंपॉर्टेंट है। कह रहा सोलर इंपल्स टू भारत में दोस्तों कहां पर लैंड किया, तो दो जगह इसको लैंड कराया गया, एक तो दोस्तों अहमदाबाद में, एक तो दोस्तों इसको अहमदाबाद में लैंड कराया गया, दूसरा दोस्तों वाराणसी में। क्या बात करें सर, वाराणसी में भी लैंड हुआ? जी हाँ, तो अहमदाबाद और वाराणसी दो जगह दोस्तों इसकी लैंडिंग थी। और ये कहां पर अपना यात्रा पूर्ण किया, तो अबू धाबी में। अबू धाबी कहां दोस्तों, यूनाइटेड अरब अमीरात में इसने क्या किया था, अपनी यात्रा पूरी की, ठीक है। तो ये सारी बातें आप याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल। अगला सवाल दोस्तों यूपी स्पेशल का सवाल है, पढ़िए क्या लिख रहा है दोस्तों, मेंस परीक्षा दो 21 का सवाल है। लिख रहा स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 में उत्तर प्रदेश ने कौन सा स्थान प्राप्त किया? ठीक है, उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान था? तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा छोड़िए, टॉप फाइव में भी उत्तर प्रदेश नहीं है। उत्तर प्रदेश का स्थान निकला छठा स्थान। लिख रहा स्वच्छता सर्वेक्षण में प्रथम राज्य कौन सा है? कौन राज्य दोस्तों टॉप पर आया है जो स्वच्छता सर्वेक्षण 2021 हुआ? तो इस दौरान दोस्तों टॉप पर आया छत्तीसगढ़। कौन सा आ गया दोस्तों? छत्तीसगढ़ टॉप पे आ गया। लिख रहा है स्वच्छता सर्वेक्षण 2022 के अनुसार भारत का स्वच्छ शहर कौन सा है? 2022 में सबसे स्वच्छ शहर का रिकॉर्ड तो दोस्तों कई सालों से इंदौर को जा रहा है। इंदौर कहां पर दोस्तों? आपके एमपी में है, ठीक है। इसी तरह से आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार जीतने वाला राज्य कौन सा है? तो दोस्तों यहां पे उत्तर प्रदेश का नाम है। यहां किसका नाम दोस्तों? उत्तर प्रदेश का। अच्छा एक बात बताइए, अभी तो दोस्तों 2021 का डेटा पूछा, मान लीजिए 2022 के बारे में कुछ पूछ देता तब स्वच्छ स्वच्छ सर्वेक्षण 2022, ठीक है, स्वच्छ सर्वेक्षण सर्वेक्षण 2022 के बारे में कुछ पूछ देता तो यहां पर एक चीज याद रखेंगे, गाजियाबाद का नाम आया। गाजियाबाद नगर निगम दोस्तों, ठीक है, ये टॉप पर आया है। गाजियाबाद नगर निगम दोस्तों ये क्या आया है? टॉप पर आया है, ठीक है। इसी में नोएडा को भी रखा गया, नोएडा सिटी दोस्तों टॉप पे आई है स्वच्छता के मामले 2022 वाला आंकड़ा एक आता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मेंस परीक्षा 2021 का किताब है, विविध सवाल है दोस्तों, विविध से पूछा गया, किताब से संबंधित प्रश्न। लिख रहा है डेथ इन बनारस पुस्तक के लेखक कौन है? डेथ इन बनारस किसकी रचना है? मीना कौशिक की है, जोनाथन पैरी की है, बी डी त्रिपाठी की है, या फिर रॉन बैरेट की है, ठीक है। क्या नाम है दोस्तों इस पुस्तक का नाम है, बड़ा फेमस राइटर इनके, डेथ इन बनारस। कौन है दोस्तों? याद रखेगा जोनाथन पैरी की रचना है। डेथ इन बनारस किसकी रचना दोस्तों? याद रखेंगे Jonathan Perry, Jonathan Jonathan Perry की रचना है। एक सवाल और दे रहा है टॉम्ब ऑफ सैंड, ठीक है, टॉम्ब ऑफ सैंड दोस्तों याद रखेगा गीतांजलि श्री की रचना है। किसकी रचना है? गीतांजलि श्री, ये भारतीय मूल की हैं। और याद रखेगा इस इस पुस्तक को जो है दोस्तों एक पुरस्कार भी दिया गया। कौन सा पुरस्कार? मैन बुकर, मैन बुकर पुरस्कार, ठीक है। कौन सा दोस्तों? मैन बुकर में दोस्तों भी शामिल किया गया था, ये भी याद रखेंगे। हाफ गर्लफ्रेंड तो दोस्तों चेतन भगत की रचना है। किसकी रचना है? चेतन भगत की प्रसिद्ध किताब है। आ, आ, कौन से दोस्तों? Half girlfriend. इसी तरह से गोल्डन बॉय किसकी रचना है दोस्तों? तो नौ नवदीप सिंह गिल। क्या नाम दोस्तों? नवदीप सिंह सिंह गिल की रचना दोस्तों, क्या नाम है? गोल्डन बॉय नाम है, ठीक है। इसी तरह से the legend of Birsa Munda, Birsa Munda को दोस्तों झारखंड से संबंधित है, मुंडा समुदाय से, ठीक है, तो याद रखेगा। इसके राइटर कौन दोस्तों? तो तुहीन, तुहीन ए शर्मा। क्या नाम दोस्तों? अच्छा ये थोड़ा सा डिफिकल्ट नाम है, याद रखेंगे, शर्मा नहीं सॉरी, तुहीन ए सिन्हा, ठीक है, तुहीन ए सिन्हा। इसको, इस किताब को दो लोगों ने मिलकर लिखा है, एक तुहीन ए सिन्हा ने लिखा है, एक अंकिता वर्मा ने लिखा है, तभी वर्मा निकला, ठीक है, याद रखेंगे, ठीक है। तो सिन्हा और वर्मा याद रखेगा, ये दो लोगों ने मिलकर के the legend of Birsa Munda के ऊपर किताब लिखी है, तो इसे भी आप याद रखेंगे, ठीक है। ऐसे ही सवाल दोस्तों हर बार परीक्षा में आते हैं। मेरा टारगेट सिर्फ ये है कि समीक्षा अधिकारी के सभी प्रश्नों पर हमारी नजर बन पाए, ठीक है। ये हमारा छठा सेशन था, आगे भी इसी तरह का सेशन जारी रहेगा, तो आप जुड़े रहेगा सीरीज से। ऐसे विषय जो पूरी तरह से पढ़ा दिए गए हैं, ये उन्हीं के हैंड नोट्स हैं। ये अगर आप परचेज करते हैं तो आपको जो है प्रिंट खुद से कराना पड़ेगा डाउनलोड करके, ठीक है। किताबें अगर लेंगे तो किताब बाई पोस्ट आपके घर जाती है, यही अंतर है दोस्तों। तो मौका दीजिए, जुड़िए हमारे साथ, हमारे ऑनलाइन कोर्सेज के साथ, हमारे टेस्ट सीरीज प्रोग्राम के साथ, हमारे जो है फ्री वाले चैनल का जो चल रहा है STUDY91 पर फ्री प्रोग्राम, उसको देखते रहिए। इस तरह से आपकी तैयारी बेहतर हो पाएगी, ठीक है। तो चलिए आज का सेशन ही समाप्त होता है। जो बच्चे जीएस देख रहे हैं, इसी तरह से क्लास मैंने हिंदी का भी शुरू किया, उसमें भी सारे सब्जेक्ट एक ही दिन में डिस्कस होते हैं एग्जाम वाइज, तो उसे भी आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए सेशन ही समाप्त होता है, मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much. दोस्तों अगर लगा हो कि नितिन सर ने वाकई मेहनत किया तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा, आपसे निवेदन है। धन्यवाद।